सो, दोस्तों इस वक्त की सबसे बड़ी खबर नीरज गोयत जो है दोस्तों जी हाँ उनका कंफर्मेशन हो चुका है दोस्तों बिग बॉस OTT three के लिए कंटेस्टेंट्स का कंफर्म हो चुका है उनका। जी हाँ और एक कंटेस्टेंट्स का कंफर्मेशन आ चुका है जी हाँ उनका नाम है नीरज गोयत। जी हाँ दोस्तों हाल में हाल ही में उन्होंने जेक पॉल के साथ एक उनका कंट्रोवर्सी हुआ था। हमने देखा था याद है ना वो पोर्टोरिको पहुँच गए थे दोस्तों जेक पॉल उनसे लड़ाई करने के लिए क्योंकि I think उनको वीज़ा मिल चुका था स्पॉन्सरशिप कुछ मिल चुका था और एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी उनकी नीरज गोयत का। तो नीरज गोयत जो है, अब मौका मिला है उनको Bigg Boss O T T three में आने का दोस्तों। जी हाँ उनका कंफर्मेशन हो चुका है और यहाँ तक कि अंजुम फाकी जो है, उनको रिजेक्ट कर दिया गया है क्योंकि इस बार का जो बिग बॉस है, इसका कॉन्सेप्ट अलग होगा ओ टी टी थ्री का बोला जा रहा है। इसमें शायद फ़ोन भी हम यूज़ कर सकते हैं, ये बोला जा रहा है दोस्तों। जी हाँ फ़ोन भी यूज़ करने का एक टेक्निक होगा, बोल रहे कि इस बार टास्क भी दोस्तों जो है, वो जो हम व्यूअर्स है, हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा कंटेस्टेंट कौन सा टास्क करेगा। कुछ ऐसा भी है, मुझे ऐसा लग रहा है। हाल ही में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने सुना था दोस्तों, अनिल सर बोल रहे थे सब कुछ बदलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों नीरज गोयत और फर्स्ट कंटेस्टेंट तो वड़ा पाव गर्ल, जिसके लिए मैं खुश हूँ। दिल्ली की सड़कों पे कोहराम मचा दिया, झगड़ा तूफान लगा दिया था दोस्तों जिस चीज़ के लिए, और वो चीज़ उनको मिल चुका है वड़ा पाव गर्ल को। अब बिग बॉस से निकलती है उनका दोस्तों और फैन फॉलोइंग होगा। वो तो मुंबई वैसे पहुंच चुकी है। और दोस्तों यहाँ पर जो है दो कंटेस्टेंट्स के नाम कंफर्म दिखाई जा रहा है, वो है नीरज गोयत और वड़ा पाव गर्ल चंद्रिका दीक्षित और, और एक सना मकबूल, वो बोला था मैंने सना सुल्तान, ये सब है, शहजादा धामी, हर्षद चोपड़ा, इनके नाम भी है। और दोस्तों यहाँ पर बाकी देखा जाएगा कौन आएगा, लेकिन फर्स्ट कंटेस्टेंट और कंफर्म हो चुका है जो वड़ा पाव गर्ल है, और सेकंड है नीरज गोयत। जी हाँ, जिन्होंने हाल ही में जेक पॉल के साथ फाइट के लिए उन्होंने <laughs> मोड़ लिया था पंगा, और मज़ा आया था देख के जब वो पोर्टोरिको पहुँचे थे। ए जेक पॉल मैं आ गया हूँ, मुंजर पाड़ ले, कुछ बोला था उन्होंने जाके। तो इसी के साथ दोस्तों अभी नीरज गोयत जो है वो कंफर्म हो चुके हैं बिग बॉस OTT three के लिए, और इस बार अलग होगा कुछ देखने का मज़ा आएगा दोस्तों। शायद फ़ोन अंदर यूज़ कर सकते हैं या कुछ क्या सिस्टम होगा पता नहीं, लेकिन मज़ा आएगा दोस्तों। Thank you.